पुप आपने शेंगर आपने झाल। किष्ण भगवान ने अर्जुन से कहा हे अर्जुन मैं तेरे लिए परंग्यान जो सब ज्ञानों से उत्तम है कहता हूं जिस ज्ञान को पहचान कर मेरे भख्थ्, मुनिश्व्, परमसित्, मेरे पर्मानद, अभिनाशी बद में जो प्राप्त होते बहत Says meant के अश्रेल लिया है जिननों कुझ पता है कि मेरा ही ग्यान सबसे अच्ठब है और ऐसा मानते शीकिशन जी सबसे बड़े हैं इसा ही धर्म होता यहां अच्ठोग संसार की पर्ले के साथ ब्ले नहीं पर जैसे में संसार के उत्पत्त्ती के साथ त्वां इसा ही तु मेरे भक्तों को जान जहे अर्जुन और परम ब्रम्न योनी मेरी योनी divert वह उसमें ब्रहुत्व को उत्वत्ति होती है ये क्या है इस सब अंगश्वरम होमें जो बैले उत्वत्तियां उत्पन होती है उनका उत्पति इस्थान प्रिकर्ठी जो है देने वाला पिताब मैं हूँ, हे मावावो प्रकृति से उत्पन सत्त, रज और तम इन तीनों गुर्दे में रहने वाले निर्विकार आत्मा को बांध लेते हैं, हे अनक, इनमें सत्त निर्मल होने के कारण प्रकाश निरुपद्रप है जो प्राणी को सुख और ग्यान के स साथ बांधती है, हे कौनती रागात्मक रजो गुर्द से त्रशनात आ सकती उत्पन होती है, जो प्राणी को कर्म के साथ बांधती है, तमो गुर्द की उत्पत्ती अज्ञान से है, ये नम्र आलस निंद्रा से प्राणी को बांधता है, हे अर्जुन सत्त सुख उत्पन क तंब सब ग्यानों को ठखके पर्मादErब युण सत्यों गुंड को बढकर best действительно को और रजब आचा है को और तम सत्य धने दाख दए जब ग्यान का प्रिकास उत्पन हो तब समझे सुपन की विशेश प्रती हुई है एकुनते जब रजोगुड बढ़ता है तो प्राणी लोभी हो जाता है रजोगुड मतलब राजा वाला गुड शहिंशाई जब रजोगुड बढ़ता है प्राणी लोबी हो जाता है वह सुक आराम के द्रब बढ़ाने में जुट जाता है वह हर समय कारे में लगा रहता है निश्काम नहीं बैड़ सकता जब ऐसा हो तो समझना चाहिए कि राजस गुड बढ़ रहा है हे कुंती नंदन तमोगुड की प्रबलता में अविबेग अनुद्यम प्रमाद और मो ये सब होते हैं जब देय में सत्वकुड के उदय में मिर्थु प्राप्त होती है तो वो ज्यानियों के प्रिकास में लोग को पाता है रजोगुड के उदय होने पर मिर्थु को प्राप्त करने वाला कर्मों में आसत मनुस योनी में जनम लेता है और तमगुड के उदय में मरा हुआ मूड योनी में जनम पाता है साथवी कुन्य कर्म का फल भी साथवी कलंक रहित होता है राजस करम का फल दुख और तामस करम का फल अज्यान है सत्य से ज्यान उत्पन होता है रजिसे लोग तथा तम से प्रमाद मोह और अज्यान की उत्पति होती है सात्विक पुरुष को उत्तम, राजस को माध्यम और तामसी को अधम गती प्राप्ति होती है जो द्रिस्टी गुड़ों से अर्थात अलग नर्गुण साक्षी मात आत्मा को जान लेता है वह मेरे रूप को प्राप्त होता है जो देश शरीर में उत्पन होने वाले सत्व रज तम इन तीनों गुड़ों को जीत लेता है वह जन्म मुर्तु बढ़ापा और रोग से छूट कर मुक्ति पाता है यह अर्जुन मैं इन तीनों गुड़ों को कौतुक देखने बाला हूँ इन गुड़ों से अतीत हूँ जो मुझे ऐसा जानते हैं वे मेरे पर्मानंद अभिनासी पद्गों प्राप्त होते हैं के अम्रदपान करने से संसार में जनम मरण नहीं पाता यह बचन सुनकर अर्जुन ने दीन दयालू श्री किष्ण भगवान से पूछा हे भगवान हे कृपा निदान यह जी जो तीन गुड़ों से बंदा है इसके छूटने की क्या भी दिये और इसके क्या लक्षणे है जो देहे के साथ 빠शने पर भी तीनो गुड़ों से अतीत है अर्जुन की विने सनकर सुरी किष्ण भगवान बोले ह हैं अर्जुन जो देहे के साथ होते हुए भी तीनों कुड़ों से अतीत है उसके लक्षण सुन कि वह गुड़ों को देह में ऊपस्ता बरत दा जानता है इसलिए उनसें बिचलित नहीं होता वह बुड़ों को पुरा नहीं मानता है इसलिए उन्हें VIEGu भास भी नहीं सुछता यहीं उदासीन हुना है है को हटाने कहा किनि सूछता क्यूंकि जब supports बुरी विचार आते जाते हैं उन्हें हटानी कोशिस करते हैं तो और ज्यादा आते हैं तो क्या गरना चाहिए उनको इग्नोर कर देना चाहिए आते रहे आते रहे लेकिन अपना मन फिर दूसरी तरफ लगाए तहार्मीक चीजों में गीता पड़े जो आपको पसंद रहाम क पथा सुने एक प्रियाव खोले कोई मुझे पनि ओर चाहिए तो इससे दूर दूसरे कंदाबे यह उदासी नो ना इससे मेरा क्या प्रियों यहां फिरके इसमनेका बोर्ड़ ने चाहर जयmez एक जैसे ब्लभ कि माया गुणों को उप जाती है वैसी देहों में सुभाब मिले हुए गुण बरत्ते हैं मैं आत्मा रूप इसे न्यारा हूं इस प्रिकार गुणों से प्रेरित होकर चले फिर कैसा हूँ दुख सुख में एक समान इस्तृ निन्दा में एक सब्सक्राइब जाने आदर अनादर करने से दुखी सुखी ना होँवे शत्रू मित्रू को एक जैसा समझे किसी कारिका आरंब ना करे अब जिस प्रकार तीन गुरु से अधीडं का प्रिशन की आएं। यह लक्षण कहिए है। अब जिस प्रकार तीन गुरु से अतीड हुबहे। कि यह सुन। kelloст मुझे विशंबर प्रभू जानकर केवल मेरे में शुर्ती लगाबे। जैसे बहुत सारे बोणा आए जा रहे हैं हमें कोई भी तो उनको हटा के प्रभु में ध्यान लगा और सब अतारों से मन हटा कर शीतल सभावों मेरी भक्तिवे मन देवे और कहें हे प्रभु मैं तुमारा दास हूँ तुम सब के करतार हो मैं दीन अनात हूँ कृत घन हूँ तेरे गुण की योगों मैं जानता हूँ तेरे बिना और कोई प्रभु नहीं है मैं तेरे अधीन हूं हम कर्म यंत्र में पड़े भ्रंते हैं और तुई इस यंत्र का सूत धार है है देव में तेरी शरण हूं तू सबका आश्रा है है अर्जुन किस्पकार भक्ति सुन किस्पकार सरल भाव से जैसे मा अपने बच्चे को समझाती है बेटा ये गंदी चीज आथ आँ सुछी की माशा करें में रखना मंध रता क्या इसा कि वॉस्था है प्रॉज भरता है जहते है सबकार करें सब्सक्राइब को सब्सक्राओन है सब्सक्राइब के बाता है पर त्यूस्थ में अ fan byического हधीन। तो हमारी किसी प्रिय की मिर्ति हो जाते हैं तो हम कैसे रोते हैं पस हे राम क्या किया है तू यह जो कुछ है तो मेरी शरण आजा तो तुझे यह कोई चिंता नहीं सताएगी मैं तेरे अधीन हूं हम कर्वियंतर में पड़े ब्रह्मते हैं और तू इसी अंतर का सुन्त दार ह तू सबका आस्र है यह आर्जु जो इस पकार मेरा दास हूँ है और केवल मेरे साथ प्रिती रख कर मेरे ही सरण आए खिल ही नहीं बस दासों का दास दास ओढ़ा कियो पियो कि विश्नु बगान केहते हैं पेले में दासों की त Takes की मत्ति करता हूं फिर मैं नंप्री लीक जब मुझे लगता है कि मेरे दास का भी दास है, तो यह इसका नहीं बहुत बढ़ा है, थाज अब अब मेरे दास का भी जो दास है, वह मेरे लिए बहुत बढ़ा है. सबसे पहले गहा का मुक्ति किया उसको अपने धाम बेजा फिर गज का उद्धार किया हेर्जुन जो इस्पकार मेरे दास होबे और केवल मेरे साथ पीती रखके मेरी ही सरण आवे वह तीनों गुड़ों से अतीत होता है और देख साथ होते हुए भी मुक्ति पाता है और जीवन से मुक्त हो जाता है यह मार्ग तीन गूडों से अतीत होने का अब मैं कैसा हूं उस आत्मा का प्रताब सुझ इतनी बातों का नाम ब्रह्म है और मुक्ति का नाम ब्रह्म है मुक्ति धाम ब्रह्म है इन सब ब्रह्मों का मैं ही ठाकुर हूं इतनी इतनी सारी बातों का नाम ब्रह्म है मुक्ति का नाम भी ब्रह्म है, मुक्ति धाम बैकुन का नाम भी ब्रह्म है इन सब ब्रह्मों का मैं ही ठाकुर हूँ, इन सब की सोवा मैं ही हूँ मैं कैसा ब्रह्म हूँ, अबिनाशी हूँ, ना मरता हूँ, ना जनमता हूँ पुरातन सबसे पहले धरम रूप में तीनों लोगों में बसने वाला और इनसे अतीत भी हूँ गुण गिराही सुपका समूद परमानंग भगवान सबसे प्यारा हूँ सबसे न्यारा हूँ, सबसे अनोखा हूँ, सबसे अनमोल हूँ और मेरे तो बहुत लाड़ ले इती सर्म श्रीमद भगवद गीता सुपनिस दसु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री किष्णा अर्जुन सम्मादे गुंत्रे विवाग योगो नामो चतुर्दसु अत्या दीन बंदू दिनाना मेरी डौर तेरे हा दीन बंदू द दीन बंदू दिनाना मेरी डौर तेरे हा दीन बंदू दिनाना मेरी उनिहार ये मेरी दुख कुँ निवार ये दीन बंदू दिनाना दीन बंदू दीन आनात मेरी ओनिहार ये मेरी दुख कुनिवार ये दीन बंदू दीन आनात मेरी डोर तेरे आ जै श्री रादे जै श्री किष्णा हरहर महादेव चोद में अध्या का महात्म श्री नाराण जी बोले हे लक्षमी अब चोद में अध्या का महात्म सुन चोद में अध्या तो साथ में और नो में और दस में अध्या से भी बहुत प्यारा लगा उसमें तो किष्ण कैसे चोटे बच्चों की तरह अर्जुन को समझा रहे हैं कमाल कर दिया किष्ण कितने प्यारे हो आप संगल दीप का राजा एक दिन अन्य राजाओं को आमंत्रित कर शिकार खेलने को चला सभी राजाओं के पास अपने अपने शिकारी कुत्ते थे उनमें शर्ट बंदी थी कि जिसका कुत्ता शिकार करे वह शिकार उसी का हो सब राजाओं ने अपने अपने कुट्टे छोड़े तब एक जाड़ी में से एक खरगोश निकला जिसके पिछे सभी शिकारी कुट्टे तोड़े संगल दीप के राजा के कुट्टे ने उस खरगोश को पकड़ लिया मगर किसी कारण से वह छुट गया और पुने भागा कुट्टे के दांत उसके शरीर में लग चुके थे इसलिए शरीर से खून बहराता कि भागते बन में वह उस स्थान पर पहुंचन ज्या एक कक्चक तालाप पानी से भरा था वहाँ एक साधू रहता था घ्रवोश उस तालां में जागरा और पीछे से कुटा जागरा इतने में राजा भी गोड़ा दोड़ाकर वहां आप पहुचा देखा कि दोनों कि तालाब में मरे पड़े और देव देही पाकर प्रकुंट को छले है लुआ जा को देखकर उन्हें है राजा न तु धन्य तेरे प्रताप से हमने देव देई पाई है यह राजा ने पुछा कैसे हुआ यह तब उन दोने कहा हम नहीं जानते जल के छूने से हमने देव देई मिली है राजा का मेरे धन्य भाग जो तुम्हारा उधार हुआ वह दोनों बैकुन को चले गए राजा ने वहां बैठे संत जी को नमस्कार करके पूछा है संत जी बारता को यह कौत और आश्चर क्या है खरगोश और शोवान दोनों का इस जल के इस बर्च करने से उधार हो गया यह जल कैस संत ने कह ए राजन मेरा गुरू यहां रहता था कि इस्नानकर गीता चौद में अध्याय का पाल करता था मैं भी इसनान करके जीता का पाल करता हूं राजा ने का भन है जो आपके प्रताप से एसी योनियों का उत्खार हुआ है मेरे द्न्य भाग है जो आपका दर्संवा उसी दिन से अपनी नगरी को जाकर राजा भी नित्य प्रत्स्री की ताजी के चोद में अध्यागा पाठ करने लगा और अंत में मोख्ष प्राप्त किया बोलो सचितानन बवान की जै शीरी किष्ण गोविंदे हरे मुरारी हेनात नारायनिवा चुदेवा हेनात नारायनिवासुदेवा छीरिक गोविन हरे मुरारी हेनात नारायनिवासुदेवा जजे गोविन हरे जजे गोपाल हरे मदि सुदन हरे गनेश याम हरे हरे किष्ण हरे किष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 किष्ण हरे किष्ण किष्ण हरे राम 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 हरे अरे रादे रादे दोस्तों है पिट पच्छ पॉद्बध मुबारपू और आज में चौदे माँ आते हैं महत्म सहित सुनाने जा रही हूं तो आप सभी सुन लेना लाइक करना जरूर सुनना धियुव फित्रों को खुश करने के लिए बिषी खुश रहे सब्सक्रेशं इसलिए सब काम छोड़के में तो अपने पित्रों को जरूर गीता सुनाती हूं तो चौद में आता है महात्मसाहित उससे पहले कीतन आप बहुत सुखियों खुशों और आपके सारे काम बहुत अच्छे से बने और चैनल भी आपका बहुत ग्रों करें यह मेरी मनु कामना है शुकामना पित्रों शीरी किष्णा गोविंदे हरे मुरारी हे नाते नारायनि वासुदेवा शीरी किष्णा गोविंदे हरे मुरारी शीरी किष्णा गोविंदे हरे मुरारी हे नाते नारायनि वासुदेवा शीरी किष्णा गोविंदे हरे शीरी किष्णा गोविंदे हरे शीरी किष्णा गोविंदे हरे मुरारी हे नाते नारायनि वासुदेवा शीरी किष्णा गोविंदे हरे शीरी किष्णा गोविंदे